विश्वासमत पर बोलने के लिए आपने आउशर दिया मैं देख रहा था सुबह से विपक्ष के लोग जिस तरीके से आचरन कर रहे थे सदन की गरिमा को गिरा रहे थे बड़ा दुख हो रहा था आप बार-बार कह रहे थी कि विश्वासमत पर चर्चा हो वो भी पार्टिसिपेट करें कुछ कहें लेकिन विपक्ष बास कोई मुद्दा नहीं था और उनको भाना चाहिए था हो चले गए आज पुरा देश देख रहा है पुरी दिल्ली देख रही है कि किस तरीके से भारती जनता पार्टी पुरे देश में एक नए तरीके का समिधान लिखने का कोशिश कर रही है बावा साहब इमराम मेटकर ने जब समिधान लिखा था तो लिखा था कि सत्ता के कुझी जनता के हाथ में होगी जनता अपने प्रतिंदियों को चुनेगी और वो प्रतिंदी मुख्य मंतरी बनाएंगे मंतरी मंदल का गठन होगा और सरकारें चलेंगी लेकिन भारति जनता पार्टी ने एक नया सी थीसिस लेकर आई है वो कहते हैं जहां सरकार जनता नहीं चुनेगी वहां सरकार जरूर बनाएंगे और जहां जहां चुनेगी वहां तो बनाएंगे बनाएंगे और जहां सरकारें जनता नहीं चुनेगी वहाँ तो जरूर ही बनाएंगे वहाँ जरूर बनाएंगे तो हम लोगों ने पूछा भई कौन सा ऐसा थीसिस है कि जहाँ जनता नहीं चुनेगी आपको लोकतंतर के सिदान के इसाब से वहाँ सरकार नहीं बन सकती है आपका ऐसा कौन सा जादू की छड़ी है जिससे आप सरकार बना लेते हैं जरा बताईए तो आज एक नया कांसेट पूरे देश में चर्चा में है आपरेशन लोटस एक नया सिद्धानत है जहाँ सरकार को जनता चुने ना जहाँ भारती जनता पार्टी को रिफ्यूज कर दे महां कहते हैं हमारे पास आपरेशन लोटस है तो बोले वह यह आपरेशन लोटस क्या है यह बोले पहला उसका चरण है तीन चरण में काम करता है पहला चरण है कि विपक्ष्ट के लोगों को डराएंगे जो डर गे उनको अपने में सामिल करा लेंगे और एक वासिंग बसिंग भी लगा रखा है उनोंने जितने कर्रेट लोग होंगे उनको उस वासिंग में डलेंगे और उनका चरित announce हाँ निर्मा पाृडर डलके वो बिलकुल उनका केरेक्टर बढ़िया हो जाएगा चाहे वो हिमनता विसुद सर्मा जी हो चाहे मुकुल राय जी हो चाहे नाराएंड राने जी हो तमाम उदाराण ऐसे आपके सामने है अद्यक्षा मोदिया पहले ये उन्हीं लोगों पर आरोप लगाते थे भारती जिंता पार्टी के लोग अब इनकी पार्टी में आ गए तो कहते हैं ने जी इनको तो वो हमने धुलाई कर दिया है गंगा जल से पवित्र कर दिया है अभ कि अभी भी छुवा छूथ को मानते हैं लोग कहना गंगा जी के जाकर के समादी को पवित्र करेंगे देश के एक लोगो को गंगा जी के चांडी पर जाने का हाग है इन भारती जनता पार्टी वालोग को पास नहीं है इन्डी लोगों ने ये नातुराम गोट्से को मानने वाले लोग जाकर के गांदी जी के समाधी पर मत्था टेकते हैं, इनको शर्म नहीं आती, ये नातुराम गोट से के अनुहाई, जो उनके जिंदाबाद के नारा लगाते हैं, इनके संसद लगाती है, और फिर जाकर गांदी जी के समाधी पर मत्था टेकते हैं, किस मुख से जाते हैं यह देश्भक्ती का पड़ाते पूरे देश के लोगों को सतर सालों तक इनके बात्री संस्ता के मुख्यालह पर भारत मात का त्रंगा जंडा नहीं लरा लराया गया और यह त्रंगे जंडे की बात करते हैं भारती जंता दिल्ली में आकर के आरदिन अर्विंद के जिवाल जी की नेत्रत में वो घोड़ा इनका रुकने का काम होता है क्योंकि यहाँ पे जाडू है याद रखो भरती जंता पार्टी के लोगों यहाँ पे जाडू है और जाडू का काम है जब जब आप भरस्टाचार का कीचल फैलाने की कोशिश करगो तो उसको साफ करने का काम करेगा आपका कमल का फूल दिल्ली में खिलने वाला नहीं है और जहाँ जहाँ भी आदनी अर्विंद के जब जीवाल जी का ज़ाडू पहुंचेगा आपके कीचल और गंदगी का साफ करके कमल के फूल को खिलने से रोक देगा यही आपको घबराट है पूरे देश में आज आज जनी अर्विंद के जीवाल का ज़ाडू पूरे देश में पहुंच रहा है पहले दिल्ली में पहुंचा पंजाब में पहुंचा आप इनको घबरात हो गई है गुजरात में पहुंच गया है इनकी गंदगी साफ होने वाली है कमल का फूल कीचण में खिलता है कीचण अप साफ होने वाला है तो कहते हैं दिल्ली में भी आप रेसन लोटस करेंगे अरे आप रेसन लोटस करने आये हो 2013 में भी प्रयास किया था आप लोगों ने 28 लोग थे हम लोग चुनके आये थे बहुत साधारन घर के लोग थे सब लोग वहाँ भी आप लोग सपल नहीं हुए थे और आज आप फिर बारा बारा लोगों को अपरोच करने की कोशिश किये है एक भी आप देन अर्मिन के जिवाल जी का सिपाही विकाओ नहीं है याद रखना देश पर मर बिटेगा देश की सिख्षा के लिए देश के अच्छी किसा ब्यवस्ता के लिए अच्छा करने के लिए देश में जो बदलाओ का एक महाओल आधनी अर्मिन के जिवाल जी के नितृत तुमें जो लोग महसूस कर रहे हैं आज उसके लिए हम लोग ने उचावर करने के लिए तयार है अपने आपको आप कितना भी प्रयास कर लिए एक जारी नहीं हुआ है कि यह सबसे बड़ी अतिहासिक बात यह भी है देख्षा मोधिया इसमें कि हमारे विप नहीं जारी किया है बिना विप के आज विश्वास मत पर चर्चा हो रहा है और अभी जब वोटिंग होगी तो जितने के जितने सदस्य हमारे आमाधी पार्टी के ह अब उस सारे के सारे अपने स्वेक्षा से वोट आमाधी पार्टी के साथ करके अधियन अर्विन केजवाल की नेत्रत के विश्वास जताने जा रहा है और पूरा देश इस नेत्रत को स्विकार करने को तैयार है अध्यक्षा में आपको बहुत धन्यवाद देता हूं आज आपने सदन में चर्चा करने का मौका दिया मैं एक चंद सब्दों में कहकर के समाप्त करूंगा कविता के माध्यन से जुल्मी जितना जुल्म करेगा सत्ता के हतियारों से जर्रा जर्रा गूंज उठेगा इंकलाब के नारों से आप जुल्म करिए भारती जनता पार्टी आप पुलिस बैजिए आप किसी को भी बैज लीजिये आम आधी पार्टी के लोग इमानदार लोग हैं आपके बंदर घुर्की से डरने वाले लोग नहीं हैं, एक एक लोग इंकलाबी लोग हैं और स्टीनातान के खड़े हैं जाच करा लो लेकिन अगर तुमारी जाच होती तो इतने घबराट क्यों होती यह वह जाच हो रही है तो घबराट क्यों है चोल के दाड़ी में तिनका पूरा डाल काला है और जो ये आपरेशनल लोटे सा उसकी जाच होना चाहिए 3300 करोन रुपया कहां से आया उसके बारे में पूरे देश को पता चलना चाहिए ये मैं आपसे मांग करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद